नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सनमार कई बार ऐसा होता है अब पता नहीं चलता हमारे उपर तंत्र क्रियाएं की गई है और जीवन में मुश्कले हैं कि कम ही नहीं हो रही तो ऐसे में सोचने पर विवस होना ही पड़ता है आखिर ऐसा क्यों हो रहा है तो आज हम आपको जादू टोने तंत्र क्रिया अगर किसी ने किया है आपके उपर तो इसके कुछ लक्षन होते हैं अगर ये लक्षन आपसे मैच करता है तो इस तंत्र क्रिया से बाहर कैसे निकले इसके भी आपको रास्ते बताएंगे तो जैसे सकात्मक उर्जा होती है उसी तरह नकात्मक उर्जा भी होती है अगर पॉजिटिवटी है तो निकिटिवटी है देवता है तो असूर भी है उसी तरह इस ब्रह्मांड के अंदर दो ही ताकत कारे करती है और वो ताकत जब निकिटिव चीजें बढ़ जाती है तो आपके जीवन में परिसानिया आ जाती है क्योंकि बुरा करने के लिए किसी का लोग दानवों की मदद लेते हैं और ये काफी सक्ति साली भी होते है हलांकि देपताओं को परसंद करना थोड़ा मुस्किल है पर दानव जल्दी परसंद हो जाते हैं जल्दी इसके परिणाम देने लगते हैं कई बार ऐसा होता है कि आप कोई कारे सिद्ध करना चाहते हैं लेकिन वो कारे आपको पूरा नहीं होता तो कैसे आप जानेंगे कि आपके उपर गरहों की पिड़ा है या फिर किसी ने कुछ करवाया है आज हम आपको यही बताएंगे तो चलिए हम लक्षनों से जानेंगे कि आपके उपर काला जादू हुआ है निगेटिव एनरजी किसी ने करवाया है आपके उपर परवाव छोड़ दिया है या फिर आपके उपर किसी तरह का कोई गरहों की पिड़ा है तो सबसे पहले तो जादू टोना होने के लक्षन सबसे पहले मन मस्तिक्स पर असर करते है अगर आपके उपर जादू टोना हुआ है तो मांसिक रूप से आप औसांत हो जाएंगे इसका मतलब बार बार बेवज़ा की चीजों में दिमाग जाएगा, मन बेचैन रहेगा बेवज़ा उल्जने होंगी आप पूरी तरह से दिमाग का उप्योग नहीं कर पाएंगे क्योंकि जहां सकात्मा कुर्जा होती है वहां सुकून होता है, एनरजी होता है सांती होता है अगर आपको लगे कि आप बेवज़ा परिसान है दिमाग का जैसे कोई कार ही करने में आपको मं नहीं लगता तो इसका मतलब बे किसी ने कुछ आपके ऊपर किया है कई बार तो लोग खाने पीने की बस्तू में मिला कर लोगों को खिला पिला देते हैं और लोगों को ऐसास नहीं होता जब मन में उथल पुथल मस्ती है तो समझ में आता है कि कुछ बुरा हुआ है तो दूसरा ये है कि बे बज़ा आपके घर में लड़ाई जगड़े बढ़ जाएंगे आप लोगों में आपस में जितना प्रेम था उतना ही ज़्यादा नफरत हो जाएगा इसका भी मतलब हो है कि आपके घर परिवार के खुसियों से किसी को इर्थिया है और आपके उपर लोगों ने तंत्रमंत्र क्रिया करवा दिया आपके घर परिवार पर तो ऐसा करने से भी घर परिवार के लोगों के बीच प्रेम कम हो जाता इन चीजों को आपको समझना होगा अगर घर में कोई पक्षी बार बार आपके घर में आ रहा है मर जा रहा है इसका मतलब भी लोगों ने जादू टोना करवाया है क्योंकि आपके घर के अंदर पक्षी जादू टोना टोटका करवाके रखा है निगेटिव ताकत की वजह से ऐसा हो रहा है अब जादू टोना होने पर व्यक्ति कुद को कटा कटा महसूस करता है दुनियादारी से इसे लोगों को मतलब नहीं होता अकेला रहता है, खोया रहता है सांत रहता है अपने अपने बाते करेगा अपने रोईगा अपने से बूलेगा पता ही नहीं चलेगा वो किस खयाल में खोया है मन की बेचैनी उसे बार-बार मारती है तो ऐसा लक्षन भी बताता है कि आपके ऊपर जादू टोना किया है अगर आपके घर परिवार भी कोई ऐसा बेक्ति ऐसा कर रहा है तो समझ लें उसके उपर किसे ने कुछ किया है कुछ खिला दिया है चाय कॉफी पानी के सारे ही सही पर खिला दिया है अगर आपको एहसास हो कि आपके पीछे कोई है इसका मतलब भी यही होता है कि सच में कोई होता है बले आपको ना दिखे आपको खाना खा रहे हैं आपको लग रहा है जैसे आपके आसपास कोई बैठके खा रहा है आपको दीख नहीं रहा है लेकिन आपको ऐसा हिसास होता है कोई है इसका मतलब है कुछ न कुछ है ऐसी नेगटिव एनर्जी जो आपके पास है आपके लिए ये सही नहीं है कुछ लोग रात में सपने में देखते हैं कि कोई आपको बुला रहा है ये भी सही नहीं माना जाता है क्योंकि ये इसका मतलब है कि प्रचंड तंत्र क्रिया आपके उपर हुई है तो ऐसे में आपको तुरंत इन चीजों से बाहर निकलने के लिए पुजापाट घर में करवाना चाहिए किसी खास हिस्से में सर में हमेशा दर्द रहे या कोई सरीर में दर्द रहे तो इसका मतलब भी होता है कि किसी ने कुछ आपके उपर किया है सरीर के कुछ खास हिस्से जैसे हाथ पैर नाभी के नीचे पेट में हमेशा दर्द महसूस हो डॉक्टर के पास जाने से भी आपको इसका इलाज ना मिले खास कर नाभी के नीचे दर्द होना तो ये प्रॉब्लम बताता है कि किसी ने आपके उपर तंत्र क्रिया करवा दिया है आपका पेट के पेट में जब दर्द होने लगता है घर में रखी भी चीजें आपको एक जगह नहीं मिलती आपने यहां रखा कहीं और मिले या फिर गायब हो रहा है ये भी आपके घर में जदू टोना का ही असर दिखता है कई बार होता है आपकी सगाई भी नहीं होती साधी नहीं होती घर के अंदर कोई बाल काट कर ले जाता है तो ऐसे कोई कपड़ा चोरी कर लेता है तो जादू टोना के असर से घर में मांगली कारे नहीं होते बिवा नहीं होना बच्चे संतान प्राप्ती नहीं होना ये सब ज लाग कमा लो लाग बचत कर लो पर पैसे नहीं बचेंगे दवाईयों में खर्चिदा उधर खर्च तो इसका भी मतलब है कि आपने आपके ऊपर किसी ने तंत्र मंत्र से आपके जीवन की जो आपका एक तरक्की का रास्ता है इसको बांध दिया है किसी ने बड़ा पथल बा आपने देखते हैं तो भी इसका मतलब होता है किसी ने जादू टोना आपको आपके ऊपर किया है तो इन तंत्र मंत्र क्रियाओं से बाहर निकलने के लिए खास परियोग हम बताएंगे जिसका कोई काट नहीं आप इस परियोग को कर लेते हैं तो आपका तंत्र मंत्र क्रि आपको संभल कर रहना चाहिए रात में अगर ठीक से नीद नहीं आते बार बार आँखे खुलती है कुछ सुनाई देता है तो भी यह इसका मतलब है आपके घर में कुछ न कुछ गरवरतो है यहां पर बहुत ज़्यादा परिसानी होती है क्योंकि ऐसे में आपको तुरंथ इसकी सांती करानी चाहिए अगर आपका नौकरी छूट गया है बिजनस ना चले तो पूरी तरह से आपके वेब साइक को लोगों ने बान दिया ऐसा समझना चाहिए कई बार तो पडोसी भी ऐसा करते हैं आप जौब करते हैं आपके साथ काम करने वाले लोग भी करते हैं इस तरह की चीजें होती है अगर आपके बिमारी डॉक्टर को समझ में ना आए शरीर सूखने लगे तो इसका मतलब भी यही होता है कि तांतरिक क्रिया लोगों ने कर प्रान नहीं निकलता लेकिन सरीर को बेजान कर देता है आपको रात में सोते हैं आपको लगता है जैसे आपका सरीर रोज कोई दबा रहा है आपको सिर्फ एहसास होता है पर ऐसा होता नहीं आप प्रियास करें लेकिन कोई लगता है आपको बार बार जैसे गला दबा रहा तो ऐसा महसूस होता है पैरों के अंदर जैसे कील चूब रहा है अगर आपको जरासा भी ऐसा हैसा होता है तुरंत आप इसका भी आप को उपाई करना चाहिए क्योंकि घर में जब काली ताकतों का साया आता है तो बीमारियां परिसानियां हर तरह से बेखती को तबाह कर देत ये भी संकेत बताता है कि किसी ने कुछ करवाया है तभी ऐसा हो रहा है कोई जानबर है अचानक मर जाए ये भी संकेत देता है कि काला साया आपके जीवन में है अगर आप एकदम से निरासाबादी से पिडित है यानि मन में हमेसा निगेटिव खयाल आते हैं आप बेबज क्रियाय करने के लिए भी ऐसा करते हैं तो ये तो लक्षन है आपके उपर कोई भी लक्षन अगर अपलाई हो तो आपको एक प्रियोग करना चाहिए इन तमाम प्रिशानियों से बचने के लिए आप ये प्रियोग लगातार साथ दिन करेंगे पान का पत्ता मार्केट से खरि रात में सोने के पहले इस पान के पत्ते पर सरसों का तेल एक बुंद आगे पीछे लगा लें यानि पान के पत्ते के सामने साइड और पीछे साइड दोनों साइड आपको सरसों का तेल एक एक बुंद लगाना है और रात में सोते समय अपने सिरहने यानि जहां पर आप सर र आप लोग सभी एक जगह सोते हैं पूरे घर के लोग फिर भी आप यह प्रियोग कर सकते हैं एक ही जगह रखिए एक ही पान का पत्ता रखना है अब इस पत्ते को अगले दिन सुबह जो भी बैकती पहले उठता है आपके घर का पच्चा नहीं कोई बड़ा बैकती उसको कहि यह प्रियोग लगातार साथ दिन करना है हर बार नया पत्ता होगा फिर देखे चमतकाद है अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजे और आपके कमेंट्स का भी इंतजार रहेगा कमेंट्स में हर हर महादेब जरूर लिखे धन्यवाद